ओम शांती 20-7-2024 की साकार मुरली मीठे बच्चे माया रावण के संग में आकर तुम भटक गए पवित्र पौधे आपवित्र बन गए अब फिर पवित्र बनू प्रश्न हर एक बच्चे को अपने उपर कौन सा वंडर लगता है बाप को बच्चों पर कौन सा वंडर लगता है उत्तर बच्चों को वंडर लगता है कि हम क्या थे किसके बच्चे थे ऐसे बाप का हमें वर्शा मिला था उस बाप को ही हम भूल गए रावण आया इतनी फागी आ गई जो रचाईता और रचना सब भूल गया बाप को बच्चों पर वंडर लगता है जिन बच्चों को मैंने इतना उच बनाया राज भाग दिया वही बच्चे मेरी गलानी करने लगे रावण के संग में आकर सब कुछ गवा दिया ओम शान्ति क्या सोच रहे हूँ नंबर वार पुरुशार्थ अनुसार हर एक की जीवा आत्मा अब अपने उपर वंडर खा रही है कि हम क्या थे किसके बच्चे थे और बरोबर बाप से वरशा मिला था फिर कैसे हम भूल गए हम सतो प्रधान दुनिया में सारे विश्व के मालिक थे बहुत सुखी थे फिर हम सीड़ी उतरे रावण आया गोया इतनी फागी आ गई जो रचता और रचना को हम भूल गए फागी में मनुष्य रास्ता आदी भूल जाते हैं न तो हम भी भूल गए हमारा घर कहा है कहा के रहने वाले थे अब बाबा देख रहे हैं हमारे बच्चे जिने हम आज से पांच हजार वर्ष पहले राज भागे दे कर गए बड़े आनंद मौज में थे यह भूमी फिर क्या हो गई कैसे रावण के राज्य में आ गए पर आए राज्य में तो जरूर दुख ही मिलेगा कितने तुम भटके अंदुश रद्धा में बाप को ढूंडते रहे पर तुम मिले कहा जिसको पत्थर ठिककर में डाल दिया तुम मिलेगा फिर कैसे आधा कल्प तुम भटक भटक कर जैसे फां हो गए अपने ही अज्यान के कारण रावन राज्य में तुमने कितना दुख उठाया है भारत भक्ती मार्ग में कितना गरीब बन गया बाप बच्चों की तरफ देखते हैं तो ख्याल होता है भक्ती मार्ग में कितना भटके हैं आधा कल्प भक्ती की है किसलिए भगवान से मिलने लिए, भक्ति के बाद ही भगवान फल देते हैं, क्या देते हैं, वह तो कोई जानते नहीं, बिल्कुल बुद्धु बन गए हैं, यह सब बाते बुद्धी में आनी चाहिए, हम क्या थे, फिर कैसे राज भागे करते थे, फिर कैसे सीड़ी उतरते उतरते रामड की जंजीरों में बांधते गए, बंधते गए, अपरमपार दुख थे, पहले पहले तुम अपरमपार सुक में थे, तो दिल में आना चाहिए अपने राज्ज में कितना सुक था, फिर पराय राज्ज में कितना दुख उठाया, जैसे वो लोग समझते हैं, अं अंदर में ख्याल आना चाहिए हम कौन थे किसके बच्चे थे बाप ने हमको सारे विश्व का राज दिया फिर कैसे हम रावण राज में जकड गए कितने दुख देखे कितने गंदे कर्म किये स्रश्टी दिन प्रति दिन गिरती ही गई है मनुश्यों के संसकार दिन प्रति दिन क्रिमिनल होते गए हैं तो बच्चों को स्मृती में आना चाहिए बाप देखते हैं यह पवित्र पौधे थे जिसको राज्य भाग दिया वह फिर मेरे उक्योपेशन को ही भूल गए अब फिर तुम तवमों प्रधान से सतों प्रधान बनना चाहते हूं तो मुझ बा प्रधारों में गिरपतित बने और दूसरा फिर बाप को गाली देने लगे माया के संग में तुम इतना गिरपड़े जो जिसने तुमको आसमान में चड़ाया उनको ठिकर भित्तर में ले गए माया के संग में तुमने ऐसा काम किया है बुद्धी में आना चाहिए न एकद रातवासियों तुमको हमने राज्य भाग दिया। तुम देवताएं हैवन में थे। फिर तुम रावण राज्य में कैसे आए। यह भी ड्रामा में पाठ है। तुम रचता और रचना के आदी मद्य अंत को समझो। तब उच पद पा सको। और मेरे को याद करो तो तुम्ह नहीं हमारे विकर में विनाश हो। यहां भल सब बैटे हैं। फिर भी किसकी बुद्धी कहा है। बुद्धी में आना चाहिए। हम कहा थे। अब हम पराइरावण राज्य में आकर पड़े हैं। तो कितने दुख ही हुए हैं। हम शिवालाय में तो बहुत सुखी थे। अब बाप आये हैं वेश्यालर से निकालने, तो भी निकलते ही नहीं, बाप कहते तुम शिवालर चलेंगे फिर वहाँ यह विश्व नहीं मिलेगा, यहां का गंदा खानपान नहीं मिलेगा, यह तो विश्व के मालिक थे न, फिर यह कहां गई, फिर से अपना राज्य भाग ले रहे हैं, कितना सहज है, यह तो बाप समझाते हैं, सब सर्विस सेवन नहीं होंगे, नमबर वार राजधानी स्थापन करनी है, जैसे 5000 वर्ष पहले की थी, सतो प्रधान बनना है, बाप कहते हैं, यह है तमो प्रधान पुरानी दुनिया, एक्यूरेट, जब पुरानी ह होगी, तब तो बाप आएंगे न, बाप बिगड़ तो कोई समझा न सके, भगवान इस रथ द्वारा हमको पढ़ा रहे हैं, यह याद रहे तो भी बुद्धी में ग्यान हो, फिर औरों को बता कर आप समान भी बनाएं, बाप समझाते हैं, पहले तो तुम्हारे कर्मिनल क कितनी है, बैठे बैठे भूत आ जाता है, यह अभी क्रिमिनालिटी हुई, सिविलाइस्ड तो हुए नहीं, नतीजा क्या होगा, सो गुना पाप चड़ जाएगा, घड़ी घड़ी क्रोध करते रहेंगे, बाप समझाते हैं, तुम अभी रामण राज्य में तो नहीं हो न तुम तो ईश्वर के पास बैठे हुए, तो इन विकारों से छूटने की प्रतिज्या करनी है, बाप कहते हैं, अब मुझे याद करो, क्रोध मत करो, पाँच विकार तुमको आधा कल पे गिराते आए हैं, सबसे उच भी तुम थे, सबसे जास्ती गिरे भी हुए, तुम हो इन पाँच बूतों ने तुमको गिराया है, अब शिवाले में जाने के लिए इन विकारों को निकालना है, इस वैश्याले से दिल हटाते रहो, बाप को याद करो तो अंतमती सुगती हो जाएगी, तुम घर में पहुँच जाएंगे, कोई या रास्ता बता नहीं सकते, भ अनुष्य से देवता बन जाते हैं, तुम बर्शा पा लेते हो, इसमें हट योग आदी की बात नहीं, अपने को आत्मा समझो, अपने को शरीर क्यों समझते हो, शरीर समझने से फिर ज्ञान उठा नहीं सकते, यह भी भावी है, तुम समझते हो, हम रामराज्य में थे, रहेंगे, ब्रामन बन कर सब यहां ब्रह्मा के पास भी नहीं रह सकते, रहना भी अपने घर में है, और बुद्धी से समझना है, हम शूद्र नहीं हम ब्रामन है, ब्रामनों की चोटी कितनी चोटी है, तो ग्रहस्त में रहते शरीर निर्वाह के लिए धंदा आदी करते, स शुरू में कितने बड़े बड़े ज़ाड आए, फिर उनमें उनसे कोई रहे, बाकी चले गए, तुम्हारी बुद्धी में है, हम अपने राज्य में थे, फिर अभी कहां आकर पड़े हैं, फिर अपने राज्य में जाते हैं, तुम लिखते हो, कहते हो बाबा फलाना नीच पद, भल सुक तो वहां है ही, परंतु पुरुशार्थ किया जाता है उच पद पाने का, बड़ा मरतबा कौन पा सकते हैं, यह तो सभी समझ सकते हैं, अब ही सब पुरुशार्थ कर रहे हैं, किंग महें इंदर भोपाल के भी पुरुशार्थ कर रहे हैं, वह किंग तो पाई पैसे के हैं, यह तो सूरिवन्शी राजधानी में जाने वाले हैं, पुरिशार्त ऐसा हो जो विजय माला में जा सके, बाप बच्चों को समझाते हैं, अपने दिल में जाच करते रहना है, हमारी आखे कहां क्रिमिनल तो नहीं होती हैं, अगर सिविलाइज हो जाए तो बाकी क्या चाहिए, भलवेकार में नहीं जाएंगे, परन्तु कुछ ना कुछ आखें धोका देती रहती हैं, नंबर वन है काम, क्रिमिनल आई बड़ी खराब है, इसलिए नाम ही है, क्रिमिनल आईजड, सिविलाइजड, बेहद का बाप बच्चों को जानते तो हैं न यह क्या कर्म करते हैं, कितनी सर्विस करते हैं, फलाने की क्रिमिनल आईजड अभी तक गई नहीं है, अभी तक ऐसे गुप्त समचाराते हैं, आगे चलो और भी accurate लिखेंगे, खुद भी फील करेंगे, हम तो इतना समय जूट बोलते गिरते आएं, ग्यान पूरा पारों की बिमारी छेपानी नहीं है, सच बताना चाहिए, हमारी बुद्धी इस तरफ जाती है, शेबाबा तरफ नहीं जाती, बताते नहीं हैं तो भबरद्धी को पाती रहती है, अब बाप समझाते हैं, बच्चे देही अभीमानी बनो, अपने को आत्मा समझो, आत्मा भाई भाई हैं, तुम कितने सुखी थे जब पूज्य थे, अब तुम पुजारी दुखी बन पड़े हो, तुमको क्या हो गया है, सब कहते हैं यह ग्रहस्त आश्रम तो परंपरा से चलाया है, क्या राम सीता को बच्चे नहीं थे, लेकिन वहाँ विकार से बच्चे नहीं हो रावण कहां से आया, मनुश्यों की बुद्धी बिलकुल चट खाते में हैं, किसने की, मैंने तुमको सतो प्रधान बनाया था, तुमारा बेड़ा पार किया था, फिर तुमको तमो प्रधान किसने बनाया, रावण ने, यह भी तुम भूल गए हो, कहते हैं यह तो परंप करा कब से, कोई हिसाब तो बताओ, कुछ भी समझते नहीं, बाप समझाते हैं तुमको कितना राज्य भाग के दे कर गए, तुम भारतवासी बहुत ही खुशी में थे, और कोई था ही नहीं, क्रिश्चन भी कहते हैं पैराडाईस था, चित्र भी देवताओं की हैं, उनसे क कोई पुरानी चीज तो है नहीं, पुराने ते पुराने या लक्ष्मी नरायन होंगे, या इन्हों की कोई वस्तु होगी, सबसे पुराने ते पुराना है श्री कृष्ण, नए से नया भी श्री कृष्ण था, पुराना क्यों कहते हैं, क्योंकि पास्ट हो गया न, तुम ह थे फिर सावरे बने। सावरे कृष्ण को भी देखकर बड़ा खुश होते हैं। जूले में भी सावरे को जिलाएंगे। उनको क्या पता कि गोहरा कप था। कृष्ण को कितना प्यार करते हैं। में राधे ने क्या किया। थोड़ा भी अपना हैंकार आने से और ही सत्या नाश कर लेते हैं बेहत कब आप तो समझाते रहेंगे इसमें फंक नहीं होना चाहिए बाबा ने ऐसे क्यों कहा हमारी इज़त गई अरे इज़त तो रावण राज्य में चट हो ही गई देह अभिमान में आने से अपना ही नुकसान कर लेंगे पद ब्रश्ट हो पड़ेगा क्रोध लोब भी क्रिमिनल आई है आँखों से चीज देखते हैं तब तो लोब अहोता है बाप आकर बगीचा देखते हैं किस किस में के फूल हैं यहां से जाकर फिर उस बगीचिस में फूलों को देखते हैं शिव बाबा को फूल भी बरोबर चड़ाते हैं वह तो है नराकर चैतन्य फूल तुम अभी पुरुशार्त कर ऐसा फूल बनते हो बाबा कहते मीठे मीठे बच्चों जो कुछ बीता उसको ड्रामा समझो सोचो नहीं कितनी मेहनत करते हैं होता तो कुछ नहीं खहरता नहीं अरे प्रजा भी तो चाहिए न थोड़ा भी सुना तो भप्रजा हो गई प्रजा तो ड्हेर बननी है ज्यान कभी विनाश को नहीं पाता एक बार सुना शेबाबा है तो भी बस प्रजा में आ जाएंगे अंदर में तुम्हें यह इस्मरती आनी चाहिए हम जिस राज्य में थे वह फिर से अब पा रहे हैं उसके लिए पूरा पुरुशार्थ करना चाहिए बिल्कुल एक्यूरेट सर्विस चल रही है अच्छा मीठे मीठे सिकलिदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग धारना के लिए मुख्य सार पहला शिवालय में जानी के लिए इन विकारों को निकालना है इस वैश्यालय से दिल हटाते जाना है शूद्रों के संग से किनारा कर लेना है दूसरा जो कुछ बीता उसे ड्रामा समझ कोई भी विचार नहीं करना है एंकार में कभी नहीं आना है कभी सिक्षा मिलने पर फंक नहीं होना है वरदान खुशियों के खजाने से संपन्न बन दुखी आत्माओं को खुशी का दान देने वाले पुन्न आत्मा भव इस समय दुनिया में हर समय का दुख है और आपके पास हर समय की खुशी है तो दुखी आत्माओं को खुशी देना या सबसे बड़े से बड़ा पुन्न दुनिया वाले खुशी के लिए कितना समय संपत्ति खर्च करते हैं और आपको सहज अविनाशी खुशी का खजाना मिल गया अब सिर्फ जो मिला है उसे बाटते जाओ बाटना माना बढ़ना जो भी सम्मंद में आए वह अनुभव करे कि इनको कोई स्रेष्ट प्राप्ती हुई है जिसकी खुशी है स्लोगन अनुभवी आत्मा कभी भी किसी बात से धोका नहीं खा सकती वह सदा विज़ई रहती है अनुभवी आत्मा कभी भी किसी बात से धोका नहीं खा सकती वह सदा विज़ई रहती है अच्छा ओम शान्ती आतर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिश्टियों ही दे ते रहों बाबा